पॉज इसीलिए हम कहेंगे।
हाँ zero one.
हाँ अब हाँ शुरू हो रहा है।
गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज एक्सरसाइज 13.6 है सेवेंथ के मैथ में। उसमें पहला क्वेश्चन जो है, फर्स्ट ए नंबर का जो क्वेश्चन है, find the area of circle. तो एरिया ऑफ सर्किल में रेडियस दिया हुआ है, रेडियस और डायमीटर दोनों दिया रहता है। तो अभी आपका रेडियस दिया हुआ है 21 सेंटीमीटर, तो एरिया ऑफ सर्किल हो गया पाई आर स्क्वायर, और पाई का वैल्यू आप जानते हैं पहले से भी 22 बाई सेवन इंटू आर का वैल्यू है 21 सेंटीमीटर, तो 21 सेंटीमीटर का दी होल स्क्वायर हो गया, यानी 22 by seven into 21 centimetre into 21 centimetre, और 7 से ये कट जाएगा 3 टाइम्स, मेरे पास आएगा 22 इंटू 3 इंटू 21 सेंटीमीटर। अब इस दोनों को, तीनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हो जाएगा आपका 63 में 22 से मल्टीप्लाई करते हैं तो थ्री टू जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ये सिक्स एट थ्री वन, यानी one three eight six centimetre square. तो ये था आपका एरिया ऑफ सर्किल, ठीक है। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है थोड़ा सा इससे डिफर है, इसको देखेंगे। Find the area of circle, circular region whose diameter R. अगर आपका डायमीटर दिया हुआ है, डायमीटर जिसे इसमें दिया हुआ है, अ, 1.4 सेंटीमीटर, सेकेंड नंबर में डायमीटर दिया हुआ है 1.4 सेंटीमीटर, ठीक है। तो 1.4 सेंटीमीटर दिया हुआ है डायमीटर, और रेडियस कितना होगा, तो डायमीटर का हाफ होता है रेडियस, यानी 1.4 बाई 2 सेंटीमीटर कर देंगे तो आपका क्या निकल जाएगा, रेडियस निकल जाएगा। अब 1.4 का अगर कट भी करते हैं तो छोड़ दीजिए, सही कर रहने दीजिए। अब यहाँ पर एरिया ऑफ सर्किल लिख दीजिए, area of circle equal to pi R square. Pi का वैल्यू 22 बाई सेवन इंटू आर है 1.4 बाई टू, इसको दो बार लिख दीजिए 1.4 बाई टू। अब आप इसको सॉल्व कर दीजिए, तो ये कट जाएगा आपका पॉइंट सेवन हो जाएगा और ये कट जाएगा तो पॉइंट सेवन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर इस सेवन से इस सेवन को काटना है तो twenty two into seven into seven, अगर मल्टीप्लाई आप कर देते हैं तो सेवन सेवन या फोर्टी नाइन हो जाएगा, तो यहाँ पर आप फोर्टी नाइन लिख दीजिए और डिसमल दे दीजिए। नीचे इसके सेवन है और यहाँ पर डिसमल फोर्टी नाइन है, और काटते हैं आप तो ये कट तो जाएगा, पॉइंट ज़ीरो सेवन हो जाएगा, ठीक है। अब आपका twenty two into point zero seven से मल्टीप्लाई करके और सेंटीमीटर स्क्वायर कर दीजिए, तो ये हो जाएगा आपका twenty two into seven fourteen one fifty four. यहाँ पर वन फिफ्टी फोर लिख दीजिए और ये चूँकि जीरो है, डिसमल के बाद दो नंबर है, तो यहाँ डिसमल बैठा दीजिए। तो इस तरह से आपका सी एम स्क्वायर आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, the circumference of circle circular flower bed is 88 centimetre, find the area. इसमें आप देखिएगा सी नंबर के क्वेश्चन में कि सरकमफेरेंस दिया हुआ है 88 सेंटीमीटर, सरकमफेरेंस दिया हुआ है 88 सेंटीमीटर, ठीक है। हमको एरिया निकालना है, तो सरकमफेरेंस का फॉर्मूला होता है two pi R, two pi R circumference हो गया टू पाई आर, और कितना है तो 88 सेंटीमीटर है। अब यहाँ पर two into twenty two by seven into R equal to eighty eight centimetre. और जितना भी नंबर है, जैसे सेवन है, टू है, ट्वेंटी टू है, आर हमको निकालना है। हम क्या करते हैं, आर को यहीं छोड़ देते हैं, अब बाकी टर्म को इधर ले जाते हैं। तो ले जाने में कंडीशन क्या है, आप यहाँ देखेंगे R equal to eighty eight into seven और टू इंटू ट्वेंटी टू, यानी two into twenty two multiply में इधर डिवाइड हो गया और सेवन इधर मल्टीप्लाई हो गया, तो ये फोर टाइम्स हो जाएगा, फोर टू जाए फोर टू जाए, तो ये फोर टाइम्स हो जाएगा। और टू से ये कट जाएगा टू टाइम्स, तो सेवन टू जा फोर्टीन सेंटीमीटर।
आज तक बैठ लीजिए ना मेरा बेटा नहीं आएगा तो पढ़ाई
रेडियस हो गया कितना, फोर्टीन सेंटीमीटर। अब रेडियस जब है फोर्टीन सेंटीमीटर तो एरिया क्या होगा, एरिया ऑफ सर्किल क्या होता है, एरिया ऑफ सर्किल होता है पाई आर स्क्वायर.
पापा
तो यहाँ पर twenty two by seven into R है फोर्टीन सेंटीमीटर इंटू फोर्टीन सेंटीमीटर, ये कट जाएगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा टू टाइम्स, यानी twenty two into two into fourteen, ये सी एम स्क्वायर हो जाएगा।
सरोज सर पास लाइन है आदेश है वहाँ से। सरोज सर को दे दीजिएगा लाइन।
तो आप देखेंगे कि ट्वेंटी टू और ट्वेंटी एट मल्टीप्लाई करके एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन और सेवनटीन और ये फोर्टी फोर, तो ये हो जाएगा आपका कितना, सिक्स वन सिक्स, है ना,
अंगुलिया को धीरे धीरे हिलाते रहिए। पोजीशन मूविंग पोजीशन रखिए ना। हिलाते रहिएगा ना से तनवा कम होगा। हाँ।
बैंडेज लेके गर्दन में ऐसे बाँध के लटकाने वाला ऐसे बना लीजिए।
six hundred C M square, ठीक है। तो ये आपका सेवन का था।
घर में रहिए कभी भी रहिए तो उसी में ऐसे डाल दीजिए।
अब इसमें question A B C complete हुआ तो आप बनाएँगे, कल इसका एक्सरसाइज कंप्लीट किया जाएगा।
गर्दन में पहन लीजिए जैसे डाउन होगा।
Thank you.
Hindi का क्या?
Good morning students, class seventh में हिंदी में पढ़ना है, ट्वेंटी पार्ट पाठ है, बीस पाठ में पढ़ना है रेशम की कहानी। कल इसको सरोज सर पढ़ाए थे, आज इसको फिर हमसे शुरू कर रहे हैं। तो रेशम की कहानी जो है, रेशम जो कहाँ से आया, रेशम का धागा जो है उसकी क्या कहानी है, उसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई, सबसे पहले किस देश ने प्रयोग किया, तो इसके बारे में हम लोग जानेंगे। रेशम के बारे में सभी कोई जानते होंगे कि रेशम का धागा के बारे में सब कोई सुने होंगे कि सबसे सॉफ्ट और सुंदर धागा होता है, इससे बना हुआ वस्त्र काफ़ी महँगा मिलता है। तो उसी की कहानी है, हम लोग आज पढ़ेंगे। ये कहानी सिर्फ पढ़, ये पठन हेतु यानी कि सिर्फ पढ़ना है इसको। तो इसके बारे में हम लोग को जानना है कि आखिर रेशम जो है ये आया कैसे। तो रेशम के धागों की खोज शुरू शुरू में चीन में की गई। सबसे पहले रेशम की धागों की खोज चीन देश ने किया था। इस संबंध में अनेक लोक कथाएँ प्रचलित हैं। इसके बारे में बहुत से लोग बहुत सारी बातें करते हैं कि रेशम का धागा चीन के अलावा दूसरे कंट्री से आया, कोई दूसरे कंट्री, हर आदमी की मान्यता जो है इसमें अलग-अलग है, एक मान्यता नहीं है। लेकिन फिर भी लोग का अनुमान है कि ये रेशम का धागा जो है ये खोज जो है चीन ही किया। लेकिन लोग हर आदमी इसके बारे में हर कुछ अपने अपने ढंग से कल्पना करते हैं और बताते हैं।
तो बहुत समय पहले की बात है, चीन के एक गांव में एक लड़की रहती थी। चीन जो देश है तो वहाँ पर आप लोग जानते होंगे चीन जो है हम लोग का पड़ोसी देश है, उसकी राजधानी बीजिंग है। तो चीन की ये काफ़ी समय की पहले की बात है। तो चीन के एक गांव में एक लड़की रहती थी, वह बहुत ही सुंदर थी। एक लड़की रहती थी जो वो बहुत सुंदर थी, उसकी विशेषता क्या थी तो वो बहुत सुंदर थी। चीन के सम्राट ने जब उसे देखा तो उस पर मोहित हो गया और उसके अपनी रानी बना लिया। वो लड़की इतनी सुंदर थी, जब चीन के सम्राट राजा ने इसको देखा तो उस पर मोहित हो गए और उसको अपनी रानी बना लिए, उनसे शादी कर लिए और अपनी रानी उसको बना लिए। नई रानी को महल का जीवन बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। जब वो एक गरीब घर से बिलोंग करती थी, जब वो महल में आई तो महल में रहने का तरीका, तौर तरीका अलग होता है, कैसे आपको रहना है, तो आप आम आदमी की तरह तो रहिएगा नहीं, और राजा है राजा की तरह रहिएगा। तो वो जब महल में आई तो उसको वहाँ का वातावरण जो है अच्छा नहीं लगा, इस कारण वह महल में खुश नहीं रहती थी। अब जो गांव में आदमी रहा है, सब जगह घूमना फिरना, सबसे मिलना, बातचीत करना, और महल में आकर ये सब आपकी जो आज़ादी है ख़त्म हो जाएगी। आप महल में रानी है, रानी जैसा रहिएगा, सबसे मेल जोल आपके लिए अच्छा नहीं होगा। तो उसको वहाँ पर अब मन नहीं लगता था और वो दुखी रहने लगी। सम्राट भी अपने राजकाज में व्यस्त रहता था। जो वहाँ का राजा था, सम्राट था, उसका बहुत, राजा को तो सबको पता है कि राजा का कितनी बड़ी जवाबदेही होती है उसके ऊपर, पूरे राज को देखना, प्रजा को देखना, सबको खुश रखना। तो राजा का काम जो होता है काफ़ी बड़ा होता है। तो वो अपने राजकाज में व्यस्त हो गए, अपने काम देखने लगे। और जब उसे पता चला कि नई रानी यहाँ आकर खुश नहीं है, जब राजा को किसी ने बताया कि जो रानी, नई रानी जो आई है, जिसको वो लाए हैं शादी करके गांव से, तो वो खुश नहीं रहती है। तो उसने उसे खुश करने के लिए ढेर सारे उपाय, उपहार, सारे उपहार, आभूषण आदि दिए तथा मनोरंजन के लिए नृत्य संगीत के कार्यक्रम आयोजित किया गया। अब राजा परेशान कि नई रानी आई है, राजमहल में खुश नहीं रहती है, तो उसको कैसे खुश रखा जाए। तो उन्होंने काफ़ी उसको गिफ्ट उपहार दिए, सोने चांदी जो आभूषण होता है उनको दिया गया, उनको मन बहलाने के लिए मनोरंजन किए गए, नृत्य संगीत डांस गाना वाना का आयोजन किया गया, ताकि इससे रानी जो है खुश हो जाए, ताकि उनका मन बहले और वो भी खुश रहे। एक दिन रानी अपने शाही बगीचे में सहतूत के एक पेड़ के नीचे बैठी थी।
तो रानी एक दिन बगीचे में एक सहतूत पेड़ होता है जिसके नीचे वो बैठी हुई थी, बाग यानी बगीचा। तो उसने नौकरानी को एक गिलास गर्म पानी लाने का आदेश दिया। अपने नौकरानी को उसने कहा कि एक गिलास गर्म पानी लेते आओ। नौकरानी ने जैसे ही गर्म पानी का गिलास उसके पास लाकर रखा, उसमें सहतूत के पेड़ से एक कोया गिर गया। तो जैसे उसकी नौकरानी जो थी वो गर्म पानी लाकर रखी तो उसमें क्या हुआ, पेड़ पर से एक के कोया गिर गया। कोई फल होता होगा उस पर जो कुछ गिर गया उस पर। तो रानी को पहले तो बहुत गुस्सा आया, लेकिन बाद में उत्सुकतावश उसने कोये को देखा। जब पानी, गर्म पानी मंगाई या उसमें जब कुछ गिर गया तो पहले तो किसी को भी गुस्सा आएगा, हम पानी मंगाए किसी काम से, कुछ उसमें पड़ गया, गिर गया, तो गुस्सा तो आएगा ही। लेकिन बाद में वो जब उसको देखी तो उसमें खुशी आया, एक उमंग आया। उसके बाद एक धागा सा लटक रहा था, देखी कि उसके बाहर में एक धागा सा कुछ लटक रहा है। तो धागा पतला था, मजबूत और चमकीला था। धागा जो देखी इसमें गिलास में जो गिरा हुआ है, एक पतले धागा है जो चमक रहा है और अच्छा भी देखने में लग रहा है, मजबूत भी है, सुंदर भी है। तो रानी ने बड़ी सावधानी से कोये को उठाया और उसमें से धागा खींचने लगी। अब कोये को उठाए और धागा को वो जब खींचना शुरू की तो धागा बहुत लंबा हुआ, धागा वो फैलता चला गया, धागा लंबा हो गया। रानी उससे घिसती रही और वो बढ़ता रहा। रानी इसको क्या की, घिसती गई, घिसती गई, घिसती और वो बढ़ता चला गया धागा। यह देखकर रानी के मन में एक विचार आया। जब रानी ने ऐसा किया और देखा तो उसके मन में ख्याल आया। अब क्या ख्याल आया, उसने अपनी दासियों को बगीचे से कोये को ढूंढ ढूंढ कर लाने का आदेश दे दिया। बोली कि जाओ कोये को ढूंढ ढूंढ कर लाओ बगीचे से, कि यदि इसी तरह ढेर सारा धागा मिल जाए तो वह उससे कोई चीज़ बुन सकती है। अब तो रानी को एक नया चीज़ मिल गया। और वो गांव की थी, इस सब मामले में तो वो तेज थी। उसको अब देखी कि नया कुछ मिल गया। अब वो सोची कि क्यों नहीं इसको धागे को पूरा हम लोग इकट्ठा कर कर कोई एक नया चीज़, अब धागा तो सुंदर चमकीला था, मजबूत भी था, क्यों नहीं धागे से हम लोग कुछ बनाया जाए, कुछ नया चीज़ बुना जाए। तो कितनी बड़ी खोज है, कितनी बड़ी ये बुद्धि की भी बात है। कोई दूसरा आदमी होता तो नज़रअंदाज कर देता है, बेकार चीज़ें फेंक दो, लेकिन उसने उसमें देखा, कुछ निचोड़ निकाला कि नहीं इससे कुछ हो सकता है। इसी को बोलते हैं खोज, आविष्कार।
तब उसने क्या किया, उसमें से उसको लाने को कहा। दासियों ने ढेर सारे कोए एकत्र किए और लाकर रानी को दे दिया। अब क्या कि उसकी जितनी भी नौकरानी थी, दासियाँ थी, सब कोए लाकर अब रानी को इकट्ठे करने लगी। उनमें से ढेर सारा रेशा निकला। अब उसके बाद उसमें से वो बहुत रेशा निकालने लगी, उसमें रेशा निकलने लगा, धागा निकलने लगा काफ़ी। उसके बाद रानी ने एक कताई मशीन बनवाई और अपनी दासियों को आदेश देकर रेशे को बुनवा दिया। इस प्रकार उससे रेशा, रेशम का धागा तैयार हो गया। अब रानी ने देखा कि इसका कुछ बेनिफिट उठाया जाए, उसने उसको अब कताई वाला मशीन मंगाई और उसको बुनना शुरू कर दी, जिससे काफ़ी धागा इकट्ठा हो गया रेशम का। यहीं पर रेशम का धागा कोए से इकट्ठा हो गया। अब रानी इसी काम में व्यस्त रहने लगी। अब उसको यही काम मिल गया रानी को, अब कोया मंगाए और रेशम का धागा इकट्ठा करे और उससे बुनाई करे और अपनी दासियों को आदेश देकर रेशे को बुनवा लिया। इस प्रकार उससे रेशम का धागा तैयार हो गया। अब उसके बाद अब ये प्रक्रिया बार बार चलने लगी। कोया आए, उसके रेशम का धागा करते करते काफ़ी रेशम का धागा तैयार हो गया। अब रानी इसी काम में व्यस्त रहने लगी, उसका अकेलापन दूर हो गया। अब वो अपने रानी जो नई रानी जो आई थी गांव से, वो अब अपने आप को बिजी कर ली इसी काम में और उसका अकेलापन खत्म हो गया। वो काम में बिजी हो गई, उसका मन लगने लगा। उसने सहतूत के अनेक पौधे लगवाए। उसके बाद सहतूत के और भी पौधे उन्होंने लगवा दिए। उनमें से कोई इकट्ठा करके करने, कोए को रेशा निकालने, धागा बनाने, उसे बाजार में बेचने के लिए अलग-अलग लोगों को नियुक्त किया गया। अब उसने, अब उससे धागा जब बनने लगा तो काफ़ी बन गया। अब सोची कि इसको बाजार में बेचा जाए। बेचने के लिए उन्होंने आदमियों को नियुक्त कर लिया कि अब इसको, अब तो हम धागा बना रहे हैं, धागा का घर में क्या करेंगे, इसको बाजार में बेचा जाए और पैसा भी आएगा। इस प्रकार चीन में रेशम का जन्म हुआ। तो इसी प्रकार लोग अनुमान लगाते हैं कि इसी कहानी के माध्यम से हम लोग अनुमान लगाते हैं कि चीन में ही रेशम धागा का जन्म हुआ। वहीं पर इसका, इस कहानी के माध्यम से ही हम लोग अनुमान लगाते हैं कि वहीं पर जन्म हुआ। कोरिया में रेशम से जुड़ी एक अन्य कहानी है, तो इसको आज आधा पढ़ाया गया है। अब कल बताएंगे कोरिया में रेशम से जुड़ी एक अन्य कहानी क्या है। कोरिया भी दावा करता है कि हमारे यहाँ बना है, लेकिन उसका भी कहानी एक हम लोग जान लेंगे कि रेशम के धागा की उत्पत्ति कहाँ से हुई है। तो हम लोग इसके बारे में अच्छी तरह से जानेंगे। अभी तो जाने कि चीन में हुआ है, अब इसके बारे में कोरिया में पढ़ेंगे। इसके लिए धन्यवाद।
उसको समझाइएगा।
हाय, गुड मॉर्निंग सेवन वाले।
दो चार गो कपड़ा पहन के पहन ले कहीं जाना होगा।
तो आई थिंक कि हमें बात करनी चाहिए सीड डिस्पर्सल की। सीड बीज, डिस्पर्सल वितरण, फैलाना, बिखरना, समझ में आ रहा है? तो डिस्पर्सल शब्द का मतलब क्या हुआ? फैलाना, बिखरना, छितराना, ठीक है। अब एक बात है कि क्यों सीड डिस्पर्सल क्यों जरूरी है? क्या हम एक काम करें, हम एक जगह ही बहुत सारे सीड को रख दें, क्या होगा? क्या उसमें बेबी प्लांट जर्मिनेट करेंगे? हाँ, बेबी प्लांट जर्मिनेट करेंगे, लेकिन जो बेबी प्लांट जर्मिनेट करेंगे उन सारे बेबी प्लांट को जो रिक्वायरमेंट है, जो न्यूट्रिशन है, वो भरपूर नहीं मिलेगा। एक एग्जाम्पल मैं बताऊं आपको कि आपके यहां दो बेड है, आप दो भाई बहन हैं, दो बेड है, दोनों बेड पर एक पर बहन आप सोते हैं, एक पर आपका भाई सोता है, या आप, आपकी बहन है तो सोती है, दो ही है। और मान लीजिए कि 10-12 गेस्ट आपके यहां चले आए, क्या होगा? कहां सोएंगे? भाई सोना बेडे पर है, तो आपको दिक्कत होगी ना। तो अगर उसी तरह बात कर रहे हैं कि अगर छो-, एक जगह बहुत सारे सीड हो जाएं तो उन सारे सीडों को न्यूट्रिशन की कमी हो जाएगी। इसलिए नेचर ने बनाया है डिस्पर्सल, चाहे वो नेचुरल होता है या बाय एनिमल्स होता है। हम लोग भी ह्यूमन बीइंग्स है, उसमें भी आ जाते हैं। अब थोड़ी बुक्स की लाइन बता दूं मैं। Seed dispersal prevent competition between the plants and its own seedling for sunlight, water and mineral. Seed dispersal से जो कंपटीशन होता है, सारे प्लांट्स एक जगह होंगे, एक जाति के प्लांट्स होंगे, तो उनके बीच कंपटीशन होगा, प्रतिस्पर्धा हो जाएगी। किसके लिए? सनलाइट के लिए, वाटर के लिए और मिनरल्स के लिए। It is, it also enable the plant to in, invade new habitat for wider distribution. और फॉर वाइडर फैलाव के लिए, बिखराव के लिए वो क्या होंगे? जरूरी हो जाएगा। The three main agent which help in the dispersal of seed and fruits of plant are wind, water and animal. हवा के द्वारा, पानी के द्वारा और एनिमल के द्वारा सीड का डिस्पर्सल होता है, इसलिए इनको हम कहते हैं डिस्पर्सल एजेंट।
अब नीड फॉर डिस्पर्सल सीड क्या जरूरी है नीड के लिए? तो dispersal of seed to different plant is essential because it increase the chance of survival of seedling and prevent competition between them. If all the seeds grow at the same place, there would be sharp competition among the seedling, the space, sunlight and minerals, water and minerals. तो अगर एक ही जगह पर फिर, फिर चर्चा कर रहा था मैं कि जगह की कमी हो जाएगी, सनलाइट की कमी हो जाएगी, वाटर की कमी होगी और मिनरल की कमी हो जाएगी। एक बात बताओ मुझको, सपोज करो कि आपके पास एक जमीन का टुकड़ा है, इस जमीन के टुकड़े में एक और आप कैरोट लगा दिए, ये कैरोट है, दूसरी साइड में आप रेडिश लगा दिए, तीसरे किनारे पर आप बीटरूट लगा दिए और चौथे किनारे पर टर्निप लगा दिए। भाई देखो शेप दोनों का एक ही जैसा है, बीटरूट और टर्निप का एक ही जैसा है, खाली बीटरूट का लाल होता है और टर्निप का क्या होता है, व्हाइट और रेड होता है। चार चीजें एक ही जमीन में चार फसल लगाया, तो ये कैरोट, कैरोट कैसा लगेगा? मीठा लगेगा। गाजर, मूली कैसा लगेगा? तीखा लगेगा। टर्निप कैसा लगेगा? टर्निप बेस्वाद लगता है, सब्जी बनती है कोई स्वाद, कच्चा खाने से कोई स्वाद नहीं मिलता। और ये बीटरूट कैसा लगेगा? मीठा लगेगा। तो एक ही सॉइल में चार चीजें मैंने बो दी, तो इसको जो न्यूट्रिशन चाहिए इसको नहीं चाहिए, इसको जो न्यूट्रिशन चाहिए इसको नहीं चाहिए, इसको जो न्यूट्रिशन चाहिए इसको नहीं चाहिए। तो चारों जगह अगर केवल हम बीटरूट ही लगा देते, केवल टर्निप ही लगा देते, केवल रेडिश ही लगा देते, तो फिर स्व-, न्यूट्रिशन की मात्रा की क्या होगी? कमी हो जाएगी। छोटा सा एक और एग्जांपल, मान लीजिए आपके क्लास में 50 बच्चे हैं और सभी बच्चों को हम बैग और 50-50 रुपया दे दें या 100-100 रुपया दे दें और कहें जाओ बेटा अपने पसंद की सब्जी खरीद लो, तो एवरीवन की पसंद क्या होती है? सबकी पसंद अलग होगी। कोई आलू खरीदेगा, कोई गोभी खरीदेगा, कोई परवल खरीदेगा, कोई कटहल खरीदेगा, कोई साग खरीदेगा, कोई पालक खरीदेगा, बहुत सारे लोग। तो सब लोग मार्केट से सब चीजें खरीद के ले आओगे। अगर मैं सौ रुपये देकर कहूँ जाओ केवल और केवल पालक का साग ही खरीदना, क्या होगा भाई, मारामारी हो जाएगी। नहीं, सारे लोग पालक का साग खरीदने लगेंगे और दुकानदार क्या हो गए, मार्केट में शॉर्टेज हो जाएगी। तो इसी तरह अलग-अलग चीजें अगर हम लगाते हैं तो अलग-अलग न्यूट्रिशन मिलता है और सॉइल की फर्टिलिटी भी बनी रहती है, सारे प्लांट्स को हेल्दी न्यूट्रिशन मिलता है, वाटर मिलता है, सनलाइट मिलता है। अगर यहीं पर हम चारों को पूरा एकदम सटा सटा के लगाते हैं, क्या होगा भाई, तो कोई भी अच्छा से डेवलप नहीं करेगा। इसलिए नेचुरली और बाय मैन मेड हम दोनों तरह से क्या करते हैं, डिस्पर्सल ऑफ सीड में मदद करते हैं। अब एक वर्ड आता है advantage of the seed and fruit dispersal. Advantage क्या फायदा है भाई, डिस्पर्सल हम बार बार करें लेकिन आखिर कुछ फायदा होना चाहिए ना, क्या फायदा है? तो dispersal of seed and fruits have following advantage. Ensure that the plant are disperse over wide area. सबसे पहली बात है कि डिस्पर्स सबसे क्या होता है, काफी इलाके में होता है। मैं बात किया था कि आपके मान लो क्लास में कोई लड़का है, ठीक है, मैंने बताया था आपके क्लास में नवेदिता है ना, मॉनिटर आपकी। अगर मान लो कि उसको हम एक काम करें, एक टोकरी में आम दे दें और एक गाड़ी से, कार से उसको भेज दें कहाँ, पटना, और बोले कि बेटा तुम आम खाते जाना और गुठली फेंकते जाना, ठीक है। तो यहाँ से पटना जाते समय वो जितने आम खाएगी सारी गुठलियाँ फेंक देगी। और एक समय होगा जब इस गुठलियों को फेवरेबल कंडीशन मिलेगी तो ये सारे क्या होंगे, आम के पेड़ बन जाएँगे। तो इस डिस्पर्सल एजेंट कौन बनी, नवेदिता, ठीक है। तो क्या हुआ, अगर एक ही जगह गुठली लगाते तो क्या आम का पेड़ होगा? नहीं, यहाँ से पटना जाते जाते बहुत सारे आम के पेड़ किनारे लग जाएँगे। एवॉइड ओवर क्राउडिंग, बहुत ज्यादा भीड़ भाड़ ना हो। याद आ गया मुझे कि धान की खेती, धान की खेती जब हम लोग करते हैं या बैगन की खेती, तो उसमें हम एक छोटे से हिस्से में धान की अच्छी क्वालिटी लगा देते हैं और फिर उस जो क्वालिटी लगाते हैं उसको हम नर्सरी वर्ड बोलते हैं। नर्सरी, जहां न्यू बेबी प्लांट ग्रो, और फिर जब वो प्लांट थोड़े से ग्रो होते हैं तो हम उसको अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग लगाते हैं। That is called transplanting agriculture.
ठीक है, तो डिस्पर्सल करते हैं हम सीड्स को, फ्रूट्स को, तो क्या होता है, पर्याप्त जगह मिलती है उसको ग्रो करने के लिए, भीड़ भाड़ नहीं होती। Prevent competition among the plants for space, sunlight, water, animal. तो भाई ये प्री कंपटीशन नहीं खत्म हो जाता है, नहीं कि किसके लिए है, स्पेस के लिए, सनलाइट के लिए, वाटर के लिए और एनिमल, इस सब चीजों के लिए क्या होता है, कंपटीशन खत्म होता है। Seed and fruit are dispersed by wind, water, animal and explosive mechanism. अब हम बात कर रहे हैं डिस्पर्सल बाय विंड। हाँ भाई एक याद आ गया मुझे। देखो एक चीज है, गर्मी के दिन था और मैंने देखा कि एक ठो छोटा सा हवा में एक टुकड़ा उड़ता हुआ आया। आप पहचानो फिगर, पहचानो, एक इस तरह रेशे वाला उड़ता हुआ आया। ये रियल में कॉटन के पेड़ से था, ठीक है। और अरे पकड़ते हम लोग इसको बोलते हैं ना, ये भोजपुरी में बोलते हैं भुइया,
का हाल बा जी? का कहीं बाहर बानी का?
और हम लोग बोलते हैं इसको लकी।
हाँ हड़ताल बा।
इसको पकड़ो, जो विश मांगोगे मिलेगा। ऐसा कुछ नहीं है, ये ट्रेडिशन है, पुरान-, पुरानी बातें हैं, हम लोग उसको ध्यान नहीं देते।
हाँ।
लेकिन ये सीड है, और ये सीड क्या होता है, ये ब्रस्ट करता है, हवा के द्वारा फैलता है।
ना होई त गाड़ी चलतारी स। गड़िया त नियम हाँ।
अभी एक और चीज समझ में आएगा आपको, अगर आप गांव से रिलेटेड रखते हैं तो सरसों और मटर, ये दो प्लांट्स ऐसे हैं।
हाँ हाँ तब दिक्कत बा दिक्कत बा दिक्कत बा बिहान बिहान बिहान।
सरसों के भी फल जो होती है इस तरह होती है,
हाँ बिहान के राखी लेकिन दिक्कत हो जाए हाँ बस नहीं चलत।
इस तरह होती है, इसके अंदर सीड होता है। और मटर की भी इस तरह होती है,
ठीक बा आई घरे तो बतकही होई।
इस तरह मटर होते हैं, इसमें दाने होते हैं। भाई मटर की तो फलियां मिल रही है। तो सरसों के जो प्लांट जब मैच्योर हो जाता है तो हम उसको उखाड़ लेते हैं, अलग हटा देते हैं। अगर हम इसको रख दें तो ये मैच्योर होने के बाद ब्रस्ट कर जाएगा, फट जाएगा और इसके सारे दाने क्या होंगे, बिखर जाएंगे, डिस्पर्स कर जाएंगे। यही सेम कंडीशन किसके है, पी के साथ है, मटर के साथ है। इसलिए मटर का भी प्लांट जब मैच्योर होता है, इसके फ्रूट्स मैच्योर होते हैं, तो हम उसको तोड़ लेते हैं, सेपरेट कर लेते हैं, उसको पिक आउट कर लेते हैं। तो भाई डिस्पर्सल किसके द्वारा हुआ, विंड के द्वारा। अब थोड़ी बुक्स की लाइन पढ़ा दूं मैं। Fruits and seed scattered by wind are small and light. जो हवा के द्वारा होते हैं ये कैसे होते हैं, हल्के होते हैं और छोटे होते हैं। Seed of maple and drumstick have wind for floating in the air for long distance. Maple और ड्रम स्टिक के जो होते हैं बहुत हल्के और बहुत उड़ते हैं। देखो फिगर दिखा दूं मैं, ये देखो, भाई ध्यान से देख लो, देखो ये छोटे छोटे बहुत पिक्चर साथ सामने है, ये उड़ते हैं और इसको इसी को पकड़ के कहते हैं लकी है, इसको मांगो, जो विश मांगोगे मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं। Seed, light seed of the grasses, hairy seed of madar, oak, dandelion and cotton have hairy fruits of sunflower are blow, blown to far away place by wind. ये जो है मदार, ओक, डेंडो, डेंडेलॉयन, कॉटन, इसके जो सनफ्लावर के जो होते हैं ये काफी दूर तक हवा में उड़ते हुए चले जाते हैं। Fruit of fulfi are very small, इसके फ्रूट जो होते हैं बहुत सारी पॉपी पोस्ता, they are scattered by wind, और ये क्या होते हैं हवा के द्वारा भी क्या होते हैं फैल जाते हैं। दूसरी बात, dispersal by wind, sorry water, पानी के द्वारा। हाँ हाँ, एक बात बताओ मुझको कि हम लोग जब पूजा करते हैं तो भाई छठ के दिन देखे ना, हम छठ के और दिवाली के बाद देखे बहुत सारा फूल हम लोग क्या किए, जो पूजा का फूल था, नारियल थी, जो पूजा की सामग्री थी, उसको हम लोग क्या करते हैं भाई, उसको हम लोग नदी में प्रवाहित कर देते हैं। क्या बोलते हैं भाई इसको, भगवान का ऐसा पैर नहीं लगना चाहिए। इट इज़ राइट, पैर नहीं लगना चाहिए। इसके पीछे एक साइंटिफिक कारण है कि हम नदी में जब प्रवाहित करते हैं तो ये फ्लोट करते करते दूर चले जाते हैं, किनारे लग जाते हैं, फेवरेबल कंडीशन मिलती है और वहां पर ये जर्मिनेट कर जाते हैं। आप एक बार और सोचते होंगे, नारियल समुद्र के किनारे नारियल कहाँ से आ जाता है? तो नारियल का फल देखने में बड़ा होता है लेकिन भारी नहीं होता, और उसकी हम बाद में आपको बताएंगे floating law, floating Archimedes law. तो नारियल जो होता है अपने वेट से ज्यादा पानी डिस्प्लेस करता है। जब इसको पानी में हम डाल देंगे, जब इसको हम पानी में डालते हैं तो क्या होता है ये कि जब पानी में हम इसको डालते हैं तो क्या होता है कि ये फ्लोट करते चला जाता है, चला जाता है, समुद्र में चला जाता है, फिर समुद्री वेव के कारण ये किनारे लग जाता है, और यही कारण है कि समुद्र किनारे नारियल के बहुत सारे पेड़ होते हैं। तो भाई बुक्स की लाइन देख लें। The fruit and seed are aquatic plant like those of water lily, lotus and coconut float on the water surface and are carried to far off place by water current. Coconut has a fibrous coat with hard covering. It carried away a long distance by water current without being damaged. तो फ्रूट्स के वाटर लिली, लोटस, ये सब ये तो पानी में फ्लोट करते ही हैं। साथ साथ जो नारियल है इसकी ओवरिंग, ये सब फाइब्रियस होते हैं, भीतर देखते हो गुद्देदार रेशेदार होता है, ऊपर के कवर हार्ड होती है, तो ये काफी दूरी तक चल, चले जाते हैं, चले जाते हैं, समझ में आ रहा है। और वह वहां क्या होते हैं, आसानी से डैमेज नहीं होते, फिर जर्मिनेट हो जाते हैं।
एक बात और, डिस्पर्सल बाय एनिमल। तो seeds dispersal by animal have a spine and hook which climb on the babies of animal and carried the long distance Zythenium and Urena. इसकी फिगर इस तरह होती है भाई, गांव में देखोगे काला काला करके होता है, इस तरह हुक की तरह होता है, ये ब्लैक कलर का, इस तरह हुक की तरह। ये जानवरों के बॉडी में चिपक जाते हैं, या एक रेशे भी होता है इस तरह, और ये इसमें बहुत सारे रेशे टाइप के होते हैं। तो जब इसको हम जानवरों के बॉडी में स्टक कर जाते हैं, चिपक जाते हैं, फिर दूर जाएंगे और गिर जाएंगे, तो गिर जाएंगे तो क्या होगा वहां, फिर न्यू बेबी प्लांट जर्मिनेट हो जाएगा। एक और बात है जानवरों की बात से, Beside its man, animal and bird eat the pulp of the edible part of fleshy fruit and throw the seed. This help the dispersal. हाँ, एक बात बताओ मुझको कि आपके पास अमरूद का पेड़ है, मैं चर्चा किया था, अमरूद बहुत सुंदर पका हुआ है और वहां एक तोता आया और बैठ गया। तोता अमरूद को चोंच में लिया और उड़ गया। फिर क्या हुआ, वो, वो दूसरी जगह पूरा तो खाएगा नहीं, गिरा देगा, ठीक है। तो वहां पर क्या हुआ, वहां फिर अमरूद के पेड़ जन्म ले लेंगे। तो इस तरह जो जानवरों के द्वारा भी क्या होता है, डिस्पर्सल होता है। The small and undigested seed come out their body. हाँ, अगर अब तोता खा भी लिया तो टॉयलेट करेगा, और जब टॉयलेट करेगा तो उसकी सीड वहां बाहर निकल जाएगी, फिर वहां पर न्यू बेबी प्लांट जर्मिनेट कर जाएगा। Explosive management, fruit and seed of balsam, pea, geranium and castor burst and sudden jerk with get screwed away from the parent plant. ये ब्रस्ट कर जाते हैं, जब मैच्योर होंगे तो ब्रस्ट कर जाएंगे और फिर बिखर जाएंगे। हाँ भाई, एडवांटेज तो बहुत सारे हुए, लेकिन डिसएडवांटेज भी है। छोटा सा थोड़ा सा topic. Disadvantage of fruit and seed disperse is that they may be carried or unsuitable place where they are less germinate. Disadvantage है कि सीड्स जो होते हैं अनसुटेबल फेवरेबल कंडीशन मिलती है, वहाँ ये लॉस कर जाते हैं, खत्म होता है, वहाँ जर्मिनेशन नहीं होता। <coughs> बात करें जर्मिनेशन ऑफ सीड की, तो germination is the process of growth of plant from its seed. The scattering seed need favourable proper amount of moisture, air, temperature and soil to germinate. तो जर्मिनेट सीड को क्या होता है, प्रॉपर अमाउंट ऑफ मॉइस्चर चाहिए, एयर, टेम्परेचर, सॉइल चाहिए ताकि जर्मिनेट हो। With these optimum condition, the seed germinate into the baby plant with the help of food stored in seed. इसके इस फेवरेबल कंडीशन के द्वारा सीड में जो फ्रूट्स हो, जो फूड होता है उसकी सहायता से ये क्या होते हैं, जर्मिनेट करते हैं।
For germination of start seed undergo change of following sequence. Firstly there is intake the water by seeds, सबसे पहले पानी उसमें होता है। Water activity enzyme in the seed, enzyme convert into stored food insoluble, the soluble food is stored radical. एक बात बताऊं, मैं शॉर्टकट में बता दे रहा हूं कि सीड जब होता है तो वाटर एब्जॉर्ब करता है, स्वेल हो जाता है। हाँ एक बात है, चना देखे हो ना, तो चना में क्या होता है, पहले पानी एब्जॉर्ब करता है, फिर अंकुर निकलता है, अंकुर के बाद फुल प्लूमुल, जो प्लूमुल होता है उसके ऊपर उठता है, फिर नीचे भी एक रेडिकल्स आ जाती है और वो प्लांट फोटोसिंथेसिस करने लगता है। और I think I have finish this chapter. तो ये चैप्टर करीब ख़त्म हो गया बेटा, और इसके बाद I think ये मोशन और टाइम पढ़ाऊँगा मैं। ओके बस, थैंक्स।